तथा बिहार की राजनीति में जाति की भूमिका से संबंधित है। जाति क्या है? जाति जो है वो वर्ण व्यवस्था से उत्पन्न एक सामाजिक व्यवस्था है। वास्तव में जाति व्यवस्था और जो लोकतंत्र है वो एक दूसरे के विपरीत है, क्योंकि लोकतंत्र हर एक नागरिक को बराबर की स्थिति में रखता है, परंतु जाति जो है वो एक सोपानिक व्यवस्था है, अर्थात किसी एक जाति वर्ग के व्यक्ति को वो सर्वोच्च मानती है और किसी एक जाति वर्ग के व्यक्ति को वो नीचे मानती है, जबकि लोकतंत्र जो है वो सबको बराबर की स्थिति में रखता है। तो वास्तविक अर्थों में जाति और लोकतंत्र जो है वो एक दूसरे की विपरीत विचारधाराएँ हैं। अगर हम लोग भारतीय राजनीति में जाति की भूमिका के बारे में बात करें तो ये भारत की स्वतंत्रता से पहले ही इसने अपनी भूमिका निभाना प्रारंभ कर दिया था। जब हम लोग साउथ में देखते हैं कि जस्टिस पार्टी जो बनाई गई थी और इसके अलावा पेरियार की जो भूमिका थी, तो उन्होंने निम्न जाति वर्ग जो है उसके राजनीतिक उत्थान की बात की, उनको राजनीति में लाने की बात की। माननीय श्री अंबेडकर जी जो थे उन्होंने निम्न जातियों को राजनीति में प्रवेश करने का आह्वान दिया और उन्हीं की व्यवस्था के कारण देखिए भारतीय जो लोकतंत्र है उसके अनुच्छेद 330, 332 और 243 के अंतर्गत जो है जो संसद में, विधानसभाओं में तथा स्थानीय निकायों के अंदर जो है जातिगत आधार पर आरक्षण प्रदान किया गया है। हम लोगों ने सार्वभौमिक मताधिकार दिया है, अर्थात कि जातिगत आधार पर किसी भी प्रकार का जो है विभेद नहीं किया जाएगा। तो ये जो है ये बैकग्राउंड है एक हमारी भारतीय राजनीति में जाति की भूमिका का। फिर भारतीय राजनीति में जाति की भूमिका को लेकर दो संकल्पनाएँ हैं। पहली संकल्पना जो है वो हमारे दिवंगत प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू की है। उनका ये मानना था कि जो जातिगत व्यवस्था है ये एक लोकतांत्रिक व्यवस्था के रूप में इस तरी इस तरीके से लोकतांत्रिक व्यवस्था में अपना रोल प्ले करेगी कि आने वाले समय में विकास के साथ जाति जो है वो समाप्त हो जाएगी। मतलब ये कि लोकतंत्र अपना इतना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा कि आने वाले समय में जाति व्यवस्था ही खत्म हो जाएगी। और जबकि रजनी कोठारी जो थी, रजनी कोठारी जो हैं, सॉरी, उनका ये मानना है कि जाति जो है उनका राजनीतिकरण हुआ है और जातियों ने राजनीति के अंदर महत्वपूर्ण भूमिका निभाना शुरू किया है। इससे क्या हुआ है कि उनमें जन चेत, राजनीतिक चेतना आई है, वो अपने अधिकारों को लेकर के ज़्यादा मुखर हुए हैं और अब उनका विकास जो है अपनी जातिगत पहचान के आधार पर हो रहा है। तो ये अलग-अलग विचार हैं। एक नेहरू जी का जो कहते हैं कि जाति व्यवस्था समाप्त हो जाएगी और एक रजनी कोठारी का मानते हैं कि जो जाति व्यवस्था है वो और मुखर होगी, राजनीति में ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। चलिए अब हम देखते हैं कि जातिगत राजनीति ने कैसे कैसे रोल प्ले किया। तो इसमें आपको थोड़ा बहुत जो है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देना होगा भारत की स्वतंत्रता के बाद का, कि जैसे राम मनोहर लोहिया जो थे वो जब सत्ता में आए, वो जब उनका जब उदय हुआ तो उन्होंने जातिगत विनाश के, जातीय व्यवस्था के विनाश की बात की, मध्यम वर्गीय जातियों का उदय हुआ और बहुत सारे नए दल उभर करके आए, जैसे बहुजन समाजवादी पार्टी है, दलित पैंथर है, आरजेडी है। और इसके अलावा जब मंडल कमीशन आया तो उस उसके बाद में 1990 के बाद में जो है एक जो निम्न जाति वर्ग था उसका बहुत तेज़ी से उत्थान हुआ, उसका राजनीतिकरण हुआ, जातिगत ध्रुवीकरण हुआ। तो ये सारा आपको लिखना है और देखिए मैंने इसमें जो एग्जाम्पल्स दिए हैं वो सिर्फ आपको समझाने के लिए हैं। आपको कोशिश कीजिएगा कि किसी दल का नाम, किसी व्यक्ति का नाम जो है इस तरीके के प्रश्नों के अंदर आप ना ही मेंशन करें, न ही किसी जाति का नाम मेंशन करें। चलिए, तो जाति राजनीति में ये तो आपने एग्जाम्पल्स दी थी, इसके अलावा और क्या भूमिका निभाती है कि जाति जो है प्रत्याशी के चयन में भूमिका निभाती है कि जब किसी प्रत्याशी का चयन किया जाता है तो डिसाइड किया जाता है कि उस क्षेत्र में किस जाति के कितने मतदाता हैं। मतदाताओं को आकर्षित करने के लिए जाति संबंधित वाक्यों का या अपने सरनेम का यूज़ किया जाता है। जब सरकार का गठन किया जाता है तब ये ध्यान में दिया जाता है कि उस राज्य के अंदर कौन-कौन सी जातियाँ प्रभावी हैं, तो उनको कैबिनेट में अच्छे रैंक दिए जाते हैं। साथ ही साथ में कि कई बार ऐसा होता है कि दलीय आधार, दल आधार पर जो है, दलों का जो निर्माण होता है वो जाति आधार पर होता है। बहुत सारे ऐसे दल हैं जिनका मैं नाम नहीं ले रही हूँ, जिनको हम लोग बहुत क्लियरली जानते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश में या बिहार में, कि उनमें एक विशेष जाति वर्ग जो है उसका बहुत ज़्यादा प्रभुत्व रहा है। तो ये चीज़ें जो है जाति अपनी इस तरीके से उनमें भूमिका निभाती है। अब जाति जो है सकारात्मक भूमिका किस तरीके से निभाती है? सबसे पहला तो ये कि सामाजिक रूपांतरण का एक माध्यम है। निम्न और कमजोर तबके के जो लोग होते हैं वो इसके माध्यम से जो है मुख्य धारा का हिस्सा बनते हैं। एक समय में उस तब, जिस तबके के लोगों को लोग पूछते नहीं थे, आज राजनेता जा कर के उनके घर पे दंडवत करते हैं, उनसे वोट मांगने के लिए उनकी ज़रूरतें पूछते हैं। और कई आज देखिए जितना राजनीतिक विकास हो रहा है वही लोग आज एज ए कैंडिडेट भी खड़े हो रहे हैं, चुन करके मिनिस्टर्स भी बन रहे हैं। साथ ही लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया को तीव्र करता है कि हर समूह तथा जाति वर्ग के लोग अब सत्ता में आ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि राजनीति के ऊपर उच्च वर्ग का ही अधिकार रहा है। नीति, नीति निर्माण जो है या निर्णय निर्माण की प्रक्रिया जो है उसका रूपांतरण हो रहा है। कैसे कि पहले अगर एक ही विशेष या उच्च जाति वर्ग या कुछ जाति वर्ग के लोग अगर नीति निर्माण प्रक्रिया या कैबिनेट का, कार्यपालिका विधायिका का हिस्सा होंगे तो वो अपने ही लाभ के लिए नीतियाँ बनाएँगे और अपने ही लाभ के लिए निर्णय लेंगे। परंतु अगर जातियों का राजनीतिकरण होता है और वो अगर चुन करके अलग-अलग जाति वर्ग के लोग आते हैं तो एक फाइन बैलेंस क्रिएट होगा हर जाति के हितों के, हितों को साधने के लिए और हर जाति के कल्याण के लिए। इसके अलावा देखिए कि मध्य वर्गीय जातियों का उत्थान हो रहा है, जिन्होंने उच्च वर्गीय जातियों का प्रतिस्थापन किया है। इसके साथ में एक जन चेतना जागृत हो रही है। हर व्यक्ति जो है आज के समय में अपने अधिकारों को लेकर के बहुत ज़्यादा जागरूक हो रहा है। अब इसके नेगेटिव रोल क्या हैं कि इसके जाति व्यवस्था के राजनीति में नेगेटिव रोल ये है कि ये ही राजनीति का मुख्य मुद्दा बन जाती है कभी-कभी। गरीबी, अशिक्षा, भ्रष्टाचार जैसे मुद्दे जो है ये बैकग्राउंड में चले जाते हैं। साथ ही साथ में देखिए, जाति व्यवस्था जो है भाई भतीजावाद को, भ्रष्टाचार को और अपराधीकरण जैसी प्रवृत्तियों को जो है वो बढ़ाती है कि कैसे बढ़ाती है कि आपको कई बार पता होता है कि जो कैंडिडेट खड़ा हो रहा है वो अपराधी प्रवृत्ति का है, बट क्योंकि वो आप ही की जाति से होता है तो आपको लगता है कि ये हमारा अपना है, हम इसको वोट दे करके सत्ता में लेकर के आएँगे। साथ ही अगर जाति आधार पर राजनीति होती है तो कई बार दो जाति वर्ग जो दोनों किसी क्षेत्र में प्रभावी होते हैं, ये जातिगत हिंसा को जन्म दे सकता है, टकराव हो सकता है, लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, समाज का विखंडन हो सकता है। दूसरा कि सामाजिक न्याय की जो अवधारणा है वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन से समझ इलेक्शन में वोट देने तक सिमट करके रह जाती है। धरातल के स्तर पर जो है वो सामाजिक न्याय नहीं हो पाएगा। अगर इलेक्शंस जो हैं वो वास्तविक अर्थ में सिर्फ जाति के नाम पर होंगे तो व्यक्ति अपनी जाति के व्यक्ति को चुन करके ही संतुष्ट हो जाएगा। वो ये कभी ध्यान ही नहीं देगा कि वो बंदा विकास कर रहा है या नहीं कर रहा है, वो आपके लिए कितना जागरूक है आपके कल्याण के लिए। तो और दूसरा अपराधीकरण जो है, जो मैंने बताया आपको कि अपराधी व्यक्ति भी चुन करके आएँगे। परंतु कई ऐसी कारण हैं जिनकी वजह से बहुत ज़्यादा जाति व्यवस्था राजनीति में प्रभावी भूमिका नहीं निभा पाती है। तो सबसे पहले आपको थोड़ा जाति व्यवस्था क्या है, लोकतंत्र से कैसे कनेक्टेड है, थोड़ा हिस्टो उसके दो पर्सपेक्टिव, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कैसे वो पॉजिटिव रोल प्ले करता है, कैसे नेगेटिव रोल प्ले करता है, और ये कि क्यों वो बहुत ज़्यादा रोल नहीं प्ले कर पा रहा है। देखिए, इसका मुख्य कारण यह है, क्या है कि जिस जाति का किसी क्षेत्र में प्रभुत्व है मान लीजिए, तो हर एक पार्टी उसी जाति के कैंडिडेट को जो है इलेक्शन में खड़ा करती है। तो अगर सब पार्टियों का कैंडिडेट एक ही है तो आप जातिगत लामबंदी किस आधार पर करोगे? तो पहला तो ये कि जातिगत व्यवस्था आधार पर जो चुनाव है या राजनीतिकरण जो है वो यहीं खारिज होता है। दूसरा ये कि किसी भी एक जाति का कभी भी किसी क्षेत्र में पूर्ण बहुमत नहीं होगा। और आज के समय क्योंकि एक एक वोट से, क्योंकि भारत में जो है पहले जिसको हाईएस्ट, मतलब जिसको भी सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं, चाहे वो कितने भी मिले, उसके जीतने का प्रावधान है। तो होता ये है कि एक एक वोट जो है वो मैटर करता है आपके जीतने में। तो आज के समय में ये नहीं हो सकता कि किसी एक ही जाति को आप संतुष्ट करके चुनाव जीत जाएँ। दूसरा ये कि एक ही जाति के अंदर समृद्ध लोग भी हैं और गरीब लोग भी हैं, तो जो समृद्ध लोगों के हित हैं वो गरीब लोगों से के हितों से अलग होंगे। हो सकता है कि एक गरीब व्यक्ति जो है वो अपनी जाति के किसी समृद्ध जो उम्मीदवार है उसकी बजाय दूसरी जाति के किसी गरीब उम्मीदवार से ज़्यादा कनेक्टेड फील करे और वो उसके लिए वोट करे। तो इस तरीके से ये बहुत ज़्यादा रोल नहीं प्ले कर पा रहा है। और वर्ष 2014 के लोकसभा चुनावों से या 2009 के लोकसभा चुनावों से एक बदलाव दिख रहा है कि लोग अब जाति के आधार पर, या हम बिहार के ही चुनाव देख सकते हैं 2005 से लगातार ये एक बदलाव दिखाई दे रहा है कि लोग अब जाति या धर्म के आधार पर चुनाव चुनने के बजाय जो है विकास को ज़्यादा महत्व दे रहे हैं। बिहार की राजनीति में जाति की क्या भूमिका है?
इस तरह के क्वेश्चन में आप ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आप किसी भी पार्टी को पॉजिटिव रूप में लिखना है तो भले ही मेंशन कर दीजिए, नेगेटिव रूप में किसी राजनीतिक वर्ग का, किसी नेता का या किसी पार्टी का मेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि एक तरीके से आप नेगेटिव कमेंट कर रहे हैं किसी राजनीतिक वर्ग के ऊपर और आपको नहीं पता कि जो आपका कॉपी चेक कर रहा है वो व्यक्ति जो है वो किस राजनीतिक विचारधारा से संबंधित है। तो आप कोशिश ये कीजिए कि अगर किसी की तारीफ़ करनी है तो वो आप उसका नाम मेंशन कर दें भले, बट नेगेटिव में आप इनडायरेक्ट वर्ड्स को यूज़ करें। चलिए, बिहार की राजनीति में जाति जो है वो सब मतलब भारत के उन राज्यों में से एक है जहाँ जाति सबसे ज़्यादा प्रबल भूमिका निभाती है। इसके दो कारण हैं। पहला तो ये कि बिहार के अंदर नगरीकरण का स्तर बहुत निम्न है। निम्न नगरीकरण का अर्थ ये है कि बिहार की बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है वो आज भी गाँव में रहती है और ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर जाति व्यवस्था शहरी की तुलना में ज़्यादा प्रभावी होती है। शहरों में जो जातिगत बंधन होते हैं या जातिगत जो अपवंचनाएँ होती हैं वो टूटने लगती हैं। लोग ज़्यादा प्रगतिशील होते हैं, अलग तरीके की ज़िंदगी जीते हैं, हर कोई अपनी लाइफ में बिजी है, उसको दूसरे से मतलब ही नहीं है कि वो किस कास्ट का है, किस तरीके से। बट ग्रामीण क्षेत्रों में ये पहचान, जातिगत पहचानें बहुत मुखर होकर के बाहर आती हैं और क्योंकि बिहार के अंदर नगरीकरण का स्तर बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए जाति जो है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। दूसरा ये कि बिहार में अशिक्षा का प्रतिशत बहुत ज़्यादा है। बिहार जो है भारत के बहुत कम शिक्षित, मतलब अल्प शिक्षित राज्यों में से एक है। तो होता यह है कि अगर आप शिक्षित हैं तो आप ये जानते हैं कि जाति की बजाय विकास आधारित मुद्दे ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे, परंतु अगर आप अशिक्षित हैं तो आपको बरगलाना बहुत आसान होता है, जाति के नाम पर आपसे वोट लेना बहुत आसान होता है। और दूसरा ये कि आप खुद अशिक्षित होते हैं तो आपके लिए भी विकास से ज़्यादा जाति आधारित मुद्दे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो ये दो मुख्य कारण हैं जिसके कारण बिहार की राजनीति जो है उसमें जाति महत्वपूर्ण भूमिका तय कर निभाती है। बिहार की राजनीति में जाति जो है उसके चार चरणों में उसको विभाजित किया जा सकता है। पहला चरण जो है 1967 तक का है। ये वो समय था जिस टाइम बिहार की राजनीति में भूमिपति वर्ग या सामंत वर्ग का बोलबाला था। ये वही वर्ग था जो विधानसभा से लोक लेकर लोकसभा तक चुन करके जाता था और इन्हीं के कारण बिहार में कभी भी भूमि सुधार जो है वो पास नहीं हो पाए। भूमि सुधार से संबंधित बिल जो है वो कभी भी बिहार में बहुत कठोरता के साथ में लागू नहीं हो पाए। इससे क्या हुआ, एक जन असंतोष जो था उसका उदय हुआ। तो पहला तो ये कि उच्च सामंत वर्ग के होने के कारण निम्न वर्ग के मुद्दे जो हैं वो पृष्ठभूमि में चले गए, भूमि सुधार नहीं हो पाए, जन असंतोष जो है वो एक पैदा हुआ, एक हलचल पैदा हो रही थी निचले स्तर पर जो है सामाजिक व्यवस्था के। इसका दूसरा चरण 1967 से 89 के बीच है। इसे लोहियावादी राजनीति का युग कहा जाता है। इस युग के अंदर एक नवीन राजनीतिक समूह का उदय हुआ। इस वर्ग ने जो है वो पिछड़े वर्ग के मुद्दों को लेकर के आम जनता के बीच में आया या राजनीति के अंदर निम्न जाति वर्ग के मुद्दों को लेके आया। एक नया राजनीतिक वर्ग पैदा हुआ, जिसमें आप इनका नाम इसलिए मेंशन कर सकते हैं क्योंकि इन्होंने बहुत पॉजिटिव रोल प्ले किया, जैसे दरोगा प्रसाद, बीपी मंडल, कर्पूरी ठाकुर जो है, भोला पासवान है। इन्होंने क्या किया कि पिछड़ी जातियों का राजनीतिकरण किया। राजनीतिकरण एक पॉजिटिव वर्ड है जिसका अर्थ है कि उस जाति वर्ग को राजनीति की गतिविधियों का हिस्सा बनाना। इसी के साथ इसके प्रत्युत्तर ही मान लीजिए, इसी के समानांतर में कुछ समय बाद जयप्रकाश नारायण जी का नेतृत्व में अगड़ी, अगली जातियाँ जो है उन पर आधारित राजनीतिक व्यवस्था, राजनीतिक चेतना का पुनरुदय हुआ। तो ये 67 से 89 का युग था। अब 1990 से 2005 का युग, ये युग बिहार की राजनीति के काले युग के रूप में माना जाता है। मंडल आयोग के उपरांत जो है वो नए राजनीतिक समीकरणों का उदय हुआ, एक नवीन युवा जो नेता वर्ग थे उनका उदय हुआ और तीव्र गति से जातिगत ध्रुवीकरण हुआ। इसने जातिगत संघर्षों को तथा कानून व्यवस्था की स्थिति को बिहार में जन्म दिया। यहाँ आपको किसी का भी नाम या किसी जाति वर्ग, किसी का पार्टी, किसी का नाम मेंशन नहीं करना है। तो इस, इससे क्या हुआ कि लॉ एंड ऑर्डर की समस्या पैदा हो गई, परंतु इस जातिगत चेतना आधार पर ये जो आंदोलन निकला इसका कोई प्रभावी परिणाम नहीं निकला। इसने क्या किया, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट की, परंतु इसने कोई बड़ा सामाजिक रूपांतरण करने में सक्षम नहीं हुआ। अधिकांशतः ऐसा हुआ कि जो राजनीतिक वर्ग था वो अपने व्यक्तिगत हितों को ही सबसे आगे रखने लगा और विकास संबंधी मुद्दे मुद्दे इस युग के अंदर पृष्ठभूमि में चले गए। अब इसके बाद हम बात करते हैं वर्ष 2005 के बाद के बिहार की राजनीति में जाति की भूमिका। 2005 के बाद का बिहार की राजनीति का युग एक नवीन बदलाव का युग था। यह वो समय था जब वर्तमान मुख्यमंत्री माननीय श्री नीतीश कुमार जी जो हैं वो एक पब्लिक हीरो के रूप में उभर करके आए। इन्होंने हर एक वर्ग को अपने साथ लेकर के चलने का नारा दिया, जिसमें अवर्ण, सवर्ण, अल्पसंख्यक, पिछड़े, यहाँ तक कि लैंगिक विमर्श संबंधी मुद्दे भी मुख्य धारा में आए। इन्होंने जाति या धर्म के आधार पर राजनीति के बजाय विकास को अत्यधिक महत्व दिया। यही कारण है कि 2005 के बाद से लेकर के 2019 तक बिहार की विकास दर जो है वो बहुत ज़्यादा तीव्र गति से बढ़ रही है और बिहार ग्रोथ रेट के मामले में दुनिया भारत के अंदर जो है टॉप के टू टू या थ्री स्टेट्स के अंदर चल रहा है। और वर्ष 2015 में जो विधानसभा के चुनाव हुए, या आप देखते हैं कि जतिन राम मांझी जी जो थे उनको मुख्यमंत्री बनाया गया, तो ये एक तरीके से जो है एक समाज के जो निचले भाग से उभर करके एक नेतृत्व आने लगा और उस नेतृत्व ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है बिहार की राजनीति में। तो ये हो गया बिहार की राजनीति में जो है जाति वर्ग की भूमिका। चलिए अगला क्वेश्चन इसी से मिलता जुलता है, वो है राजनीति तथा अपराधीकरण। इसको हम दो तरीके से समझते हैं। एक होता है राजनीति का अपराधीकरण और दूसरा होता है कि अपराधियों का राजनीतिकरण। राजनीति का अपराधीकरण का अर्थ ये होता है कि जो राजनीतिक वर्ग है वो या तो स्वयं आपराधिक गतिविधियों के अंदर शामिल हो जाए या वो अपने सत्ता या अपनी शक्ति का दुरुपयोग करके आपराधिक गतिविधियाँ करवाने लगे। इसका एग्जाम्पल जैसे मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि कोई राजनेता वर्ग अपने प्रभाव का यूज़ करके जो है जो उसके लिए काम करने वाले लोग हैं उनको, उनके जो कोर्ट केसेस हैं उनको या उनके अगेंस्ट एफआईआर को पीछे ले ले, वो किसी टेंडर को भ्रष्टाचार के आधार पर गलत तरीके से पास करवा दे, या इसके अलावा स्वयं हत्या, बलात्कार, लूट या रंगदारी वसूली जैसी चीज़ों में सम्मिलित हो, तो ये होता है राजनीति का अपराधीकरण। और दूसरा होता है अपराधियों का राजनीतिकरण, अर्थात ये कि स्वयं अपराधी वर्ग जो जो पहले से ही क्रिमिनल है वो लोग राजनीति अटेंड मतलब ज्वाइन कर लें। तो ये दोनों वर्ड एक दूसरे से मिले हुए हैं तथा राजनीति और अपराधीकरण पर प्रश्न आता है तो आपको इन दोनों को डील करना है। चलिए, तो मैंने इसके अंदर सबसे पहले ये बताया कि राजनीतिक अपराधीकरण होता क्या है, इसके कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिए हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपको अगर क्वेश्चन आता है तो आप लिख लीजिएगा। इस क्वेश्चन को BPSC में आए हुए थोड़ा टाइम हो गया है। जितने भी क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं ये सारे BPSC पहले पूछ चुकी है। कुछ क्वेश्चन उसने थोड़े रिसेंटली पूछे और कुछ को पूछे हुए टाइम हो गया है उन्हें। चलिए, तो ऐसे क्या रीजंस हैं कि राजनीति का अपराधीकरण हो रहा है? पहला तो ये कि भारत में चुनाव बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं और महंगे चुनावों के लिए ज़रूरी है कि एक बार अगर कोई व्यक्ति चुन करके आ गया है और अगली बार अगर उसे चुनाव जीत रहे हैं तो उसके हाथ में पैसा होना चाहिए। तो वो भ्रष्टाचार से या फिर रंगदारी वसूल करके या डरा कर धमका करके वोट लेने की कोशिश करते हैं। तो इस सब इस सब के माध्यम से वो पैसा भी इकट्ठा करते हैं ताकि अगले चुनाव में काम आए। अपना राजनीतिक रुतबा, क्रिमिनल्स जो हैं अपराधियों को पालते हैं वो, ताकि वो भय दिखा करके जो है उनके लिए वोट ले सकें। तो महंगे चुनाव जो हैं वो। दूसरा ये कि वोट बैंक जो है, एक वोट या एक परसेंट वोट से जो है चुनाव परिणाम बदल जाते हैं। तो जो राजनेता वर्ग है वो धर्म, जाति या संप्रदाय के नाम पे लामबंदी करने का प्रयास करते हैं और ऐसी चीज़ें जो है वो अपराधों को, सामाजिक असंतोष को और राजनीतिक संघर्षों को जन्म देती हैं, जो एक तरीके से जो समाज में असंतोष पैदा करती हैं। दूसरा ये कि भारतीय चुनाव व्यवस्था में भी बहुत ज़्यादा कमियां हैं, जैसे कि राज राजनीतिज्ञों और अपराधियों के बीच में जो गठजोड़ होता है उसको रोकने के लिए कोई समुचित व्यवस्था नहीं है। आरपीए की जो धारा 1950 आरपीए एक्ट जो है, जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, उसकी धारा आठ जो है उसके अंतर्गत ये कहा गया है कि दो वर्ष से ज़्यादा अगर कारावास की सज़ा होती है तो उसको व्यक्ति को चुनाव नहीं लड़ने दिया जाएगा, उसकी सदस्यता खारिज कर दी जाएगी। पर आप ये देखिए कि कितने ऐसे राजनेता हैं जिनके अगेंस्ट में केस चले हैं और उन केसों का अभी तक कोई रिज़ल्ट आया है। तो भारत की जो न्यायिक प्रक्रिया है वो भी बहुत ज़्यादा स्लो है। साथ ही साथ में कि खुद राजनीति जो दल हैं उनमें एक नैतिक चेतना का अभाव है। उनको ये सोचना चाहिए कि ऐसा कोई भी जो कैंडिडेट है जिसकी आपराधिक पृष्ठभूमि है वो उसको ना चुनाव लड़ने दें। बट यहाँ ऐसा होता है कि जो भी लगता है कि कैंडिडेट चुनाव जीत सकता है, आप वो लोग उसको इलेक्शन में खड़ा कर देते हैं। साथ ही राजनीतिक फंडिंग में अपारदर्शिता है, किस कहाँ से पैसा आ रहा है, क्या कोई माफिया वाला दे रहा है, नशीली दवाओं से वो पैसा आ रहा है, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं रहता है। न्यायिक प्रक्रिया की देरी, जैसा मैंने कि आपको बताया कि वर्तमान में संसद में कुल थर्टी परसेंट सांसद जो हैं उनके ऊपर आपराधिक मामले हैं और साथ में जितने मुख्यमंत्री हैं देश में उनके थर्टी फाइव परसेंट मुख्यमंत्री, ये मैं एमपी और राजस्थान इलेक्शन से पहले का डेटा है, उन सभी के मुख्यमंत्री जो हैं थर्टी फाइव परसेंट मुख्यमंत्रियों के ऊपर आपराधिक मामले जो हैं वो चल रहे हैं। दूसरा ये कि खुद मतदाता जो है उसकी मानसिकता भी ये है कि वो जातीय आधार पर वोट देते हैं, चाहे उम्मीदवार कैसा भी हो वो उसको चुन लेंगे। तो दबंग राजनीतिक, उनको ये लगता है कि जो दबंग राजनीतिज्ञ है वो उनका काम कराने में ज़्यादा सक्षम है। और दूसरा ये कि सरकार का प्रश्रय मिलता है कि कई बार ऐसा होता है कि जो दल राजनीति सत्ता में होते हैं वो खुद अपराधियों को संरक्षण प्रदान करते हैं ताकि उनका काम आने वाले चुनाव में बन जाए। पुलिस प्रशासन जो है उनके ऊपर राजनीतिज्ञों का इतना ज़्यादा प्रेशर रहता है कि वो लोग उनके अपराधियों के अगेंस्ट में कार्रवाई नहीं कर सकते हैं। तो ये सारे रीजंस जो हैं ये राजनीति के अपराधीकरण से जुड़े हुए हैं। और दूसरा इसके अंदर है कि क्या-क्या सुधार किए गए हैं। देखिए, गवर्नमेंट ने विमुद्रीकरण किया। जब उत्तर प्रदेश या दूसरे राज्यों में चुनाव होने वाला था तो उस समय में जब विमुद्रीकरण किया तो उसका एक पॉजिटिव परिणाम आप देखिए कि यूपी के इलेक्शंस के टाइम में कैश मनी या अल्कोहल जैसी चीज़ें या इसी तरीके की दूसरी चीज़ें कि चाहे आप लैपटॉप दे रहे हो या कोई इस तरीके का कोई बहुत बड़ा वादा नहीं किया गया और ना ही अल्कोहल या कैश जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में कहीं भी इलेक्शन के टाइम में बरामद हुआ। इसका बड़ा रीज़न ये था कि <coughs> विमुद्रीकरण करने से जो ब्लैक मनी थी उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो मार्केट से आउट हो गया। दूसरा ये कि राजनीतिक फंडिंग में बदलाव किया है कि अब सिर्फ 2000 तक ही अज्ञात जो है वो फंडिंग 2000 रुपये तक की ही फंडिंग जो है वो अज्ञात के रूप में की जा सकती है और आइकन रिटर्न भरना अनिवार्य किया गया है पार्टीज़ के लिए। दूसरा देखिए, नोटा का अधिकार दिया गया है। 2003 में सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया था कि आपराधिक और वित्तीय शैक्षणिक पृष्ठभूमि जो है उसको उजागर किया जाएगा।
करना अनिवार्य किया है, आपके एफिडेविट जब आप भरते हैं उसके अंदर। और इसके अलावा जो दो साल से ज़्यादा की अगर किसी को सज़ा होती है तो उसकी सदस्यता रद्द करना, जन जागरूकता शुरू हो रहा है। आरटीआई जो है उसके आने के बाद से लोगों के मन में ये भावना आती है कि अगर किसी राजनीतिज्ञ के बारे में या पार्टी के बारे में कोई निर्णय लिया जा रहा है नेगेटिव, तो लोग उसको आसानी से आरटीआई के माध्यम से मंगवा सकते हैं। ईवीएम का प्रचलन हो रहा है, साथ ही साथ में अब देखिए कि ज़्यादा निष्पक्षता के समय में आज के समय में चुनाव हो रहे हैं मीडिया कवरेज की वजह से, तो ये सारे रीजंस जो हैं ये अपराधीकरण को रोकने में सहायक हैं। और इसके बाद में देखिए इसके कारण और ये सारा मैंने एक बार दोबारा कवर कर लिया है। दूसरा है कि बिहार की जाति में राजनीति में अपराधीकरण, तो मैंने इसके अंदर दिया है कि बिहार की कैबिनेट में कितने जो मंत्री हैं उनके खिलाफ आपराधिक मामले हैं, आपको ये नहीं लिखना है, ये for the sake of data मैंने यहाँ लिखा हुआ था। आप ये लिख सकते हैं कि टोटल जो कितने प्रत्याशी थे लोकसभा के उनमें से कितने आपराधिक पृष्ठभूमि वाले थे। थोड़े समय पहले एक पत्रकार राजदेव रंजन की हत्या हो गई। और दूसरा जो जातिगत राजनीति के पॉइंट्स थे वो सारे इसमें आएँगे, क्योंकि अल्प नगरीकरण है या शिक्षा का स्तर बहुत ज़्यादा है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ख़राब है, तो इसलिए <coughs> ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा प्रभावी होती है। तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि राजनीति, भारत की राजनीति के अंदर राज्यपाल की भूमिका जो है उसकी व्याख्या कीजिए और उससे संबंधित विवादों के बारे में आप बताइए। तो इसके अंदर सबसे पहले आपको ये बताना है कि राज्यपाल जो है वो संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंदर आता है, राज्यपाल का पद के बारे में व्याख्या, उनकी क्या भूमिका है, वो क्या-क्या कार्य करते हैं, तो एक बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको देनी है। उसके बाद में हम ये शुरू करेंगे कि राज्यपाल की भूमिका जो है वो किस तरीके से विवादित रही है। इसमें मैंने कुछ बिहार और कुछ नेशनल लेवल दोनों कवर किए हैं। तो अगर क्वेश्चन आता है, ये बासठवीं BPSC में क्वेश्चन आया हुआ है, तो देखिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं कि पहला तो ये कि जनरल आंसर जो है कि जैसे राष्ट्रपति शासन के लिए अनुशंसा कर सकते हैं राज्यपाल, जिसका वो दुरुपयोग करते हैं। और दूसरा ये कि मुख्यमंत्री के विरुद्ध मुकदमे की अनुमति राज्यपाल से ही मिलती है, तो ये वो बहुत बार-बार कर देते हैं। दूसरा कि कई बार राष्ट्रपति के लिए महत्वपूर्ण विधेयकों को आरक्षित करके जो राज्य की व्यवस्था है, विधायिका है, उसको पंगु बना देते हैं। विधानसभा को भंग करने का अधिकार उनको दिया गया है, तो और अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, जैसे आपने डीसी वाधवा वाद जो है बिहार से संबंधित ही है उसके बारे में। इस ये जो है एक जनरल आंसर है कि क्या-क्या विवादास्पद भूमिका इनकी हो सकती है। फिर कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। वर्ष 2015, 2005 के अंदर बिहार में जो जिस दल को बहुमत प्राप्त था उसको सरकार बनाने का अवसर दिए बिना ही जो है उन्होंने जो उस समय बिहार के तत्कालीन राज्यपाल महामहिम श्री बूटा सिंह जी जो थे, उन्होंने राष्ट्रपति शासन की अनुशंसा कर दी थी। तो ये एक तरीके से संवैधानिक व्यवस्था जो है उसका विरोध था कि जिस दल के पास बहुमत है उसको सरकार बनाने का मौका दिए बिना ही आपने राष्ट्रपति शासन जो है उसको लागू कर दिया। तो रामेश्वर प्रसाद बनाम भारत संघवाद के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने जो है इस निर्णय को उनके को दुर्भावनापूर्ण बताया था। और इसी निर्णय में उन्होंने जिस दल को बुलाया था सरकार बनाने के लिए, उस दल के पास आवश्यक जन जो एम एल थे उनका समर्थन ही नहीं था। इसके तो इस क्षेत्र के अंदर देखिए, इसके अलावा और क्या एग्जाम्पल्स हैं कि उत्तराखंड के अंदर जो वहाँ विधानसभा के स्पीकर थे, उनको बिना, जैसे स्पीकर को हटाने से पूर्व उनको चौदह दिन की पूर्व सूचना दी जाती है तो उनको बिना कोई पूर्व सूचना दिए ही राज्यपाल ने बिना किसी व्यवस्था के उनको सीधे सीधे बर्खास्त कर दिया। इसी तरीके से अगर हम लोग अरुणाचल का मामला देखते हैं तो अरुणाचल में जब नवाब तुकी की सरकार जो थी उस, वो अल्पमत में आई तो उसे सरकार या अपना जो शक्ति प्रदर्शन है या अपनी वो वो विश्वास मत जो है उसको साबित करने का मौका दिए बिना ही जो वहाँ के तत्कालीन राज्यपाल थे उन्होंने खारिज कर दिया या उन्होंने वहाँ की सरकार को भंग कर दिया। और उत्तराखंड में देखिए कि विधायकों की खरीद फरोख्त का मामला देख, मामले के नाम पर ही उन्होंने राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। जबकि कहीं भी संविधान के अंदर ये मेंशन नहीं किया गया है कि विधायकों की विधायकों की खरीद फरोख्त से संबंधित किसी मामले पे आप राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हैं। तो ये जो है, ये तरीका है कि मिसयूज़ करते चले आ रहे हैं बहुत लंबे समय से राज्यपाल जो हैं। अब इसमें सुधार के क्या सुझाव दिए गए हैं तो वो सरकार या आयोग वाला आपको एग्जाम्पल देना है कि केंद्र राजनीतिक या आ, मतलब गैर राजनीतिक लोगों को या निष्क्रिय राजनीतिज्ञों को ही जो है वो राज्यपाल का पद दे, मुख्यमंत्री से इसके बारे में बात की जाए और बहुमत का निर्णय राज्य भवन में लिए न लेकर के विधानसभा में किया जाए और कार्यपालिका की सुरक्षा सरकार बदलने के साथ राज्यपाल न बदलें। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब इंदिरा गांधी जी और वीपी सिंह इंदिरा गांधी जी वाली सरकार थी तो उस टाइम में जब मोरारजी देसाई की सरकार आई तो उन्होंने पिछले जितने भी राज्यपाल जो पिछली सरकार ने लगाए थे उन सबको हटा दिया था उनके पद से। और जब इंदिरा जी की सरकार आई तो उन्होंने जो मोरारजी देसाई जी द्वारा राज्यपाल लगाए गए थे उन सबको हटा दिया। तो उसको अपने कार्यकाल की सुरक्षा दी जानी चाहिए, न कि सरकार बदलने के साथ उनके पद जो हैं उनको हटा देना चाहिए बार बार। चलिए, अगला पॉइंट जो है वो हमारा है न्यायिक सक्रियता का। न्यायिक सक्रियता होता क्या है कि जब न्यायालय मात्र न्याय करने के स्थान पर नागरिकों की दशा सुधारने या उसमें मूलभूत सुधार करने के लिए प्रयास करे तो वह न्यायिक सक्रियता कहलाता है। ठीक है, अर्थात ये कि न केवल वो न्याय कर रहा है अपितु एक बेहतर सामाजिक जीवन के लिए भी नागरिकों के वो प्रयास कर रहा है और उसके संबंधित जो वो निर्णय लेता है वो सारे जो है न्यायिक सक्रियता की कैटेगरी में आते हैं। और न्यायिक सक्रियता के उदित होने का कारण क्या है? पहला तो ये कि 1980 के दशक के बाद में इसका उभार हुआ और 1990 के दशक के बाद क्योंकि गठबंधन सरकारों का युग था वो, उस समय में स्थिति ये थी कि कोई भी सरकार स्थायी नहीं रह रही थी। दूसरा ये कि एक गठबंधन सरकार की बहुत मजबूरियाँ होती हैं, तो कई बार वो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय नहीं लेती थी और वो निर्णय बहुत लंबे समय तक ड्यू रहते थे। तो एक लचर कार्य प्रणाली जो थी वो उभर करके आ रही थी, जिससे जन कल्याण जो थी उसकी उपेक्षा हो रही थी। तो ऐसी स्थिति में न्यायालय ने जो व्यवस्था है उसको अपने हाथों में ले लिया। दूसरा ये कि कई बार ऐसा होता है कि राजनीतिक दल अपने राजनीतिक हितों के लिए या राजनीतिक अपने फ़ायदे के लिए कई महत्वपूर्ण मुद्दे जो हैं उनकी न, उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो न्यायपालिका है वो आगे आई और उन्होंने इस मुद्दे के ऊपर जो है निर्णय लिया। इसके अलावा पीआईएल का युग शुरू हुआ, न्याय जो न्यायाधीश पी एन भगवती थे उनके युग, उनके समय से ये शुरू हुआ। और देखिए कि पीआईएल आज के समय में बहुत ज़्यादा प्रभावी है। जनहित याचिका इसे कहा जाता है। इसके अंतर्गत कोई भी व्यक्ति, ज़रूरी नहीं है कि उसी के मानवाधिकारों का हनन हुआ हो, कोई भी व्यक्ति जन सामान्य से जुड़े हुए मुद्दे के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दे सकता है। तो पीआईएल का युग शुरू हुआ है और आज के समय में मानवाधिकारों का आयाम बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो उसकी वजह से भी एक कारण है कि आज मानवाधिकारों के अंदर व्यक्ति को पर्यावरण का अधिकार भी दिया जा रहा है, निजता का अधिकार भी दिया जा रहा है, गरिमा में मृत्यु का भी अधिकार दिया जा रहा है। और आप अगर ये तीनों निर्णय देखेंगे तो ये गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आए हैं, ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्णय आए हैं मूल अधिकारों के अंदर। तो मानवाधिकारों का एक आयाम भी बढ़ रहा है। दूसरा ये कि सार्वजनिक मुद्दों की, जैसा मैंने आपको बताया था, अनदेखी होती है। और बहुत सारे अनुच्छेद हैं जैसे कि चौदह, उन्नीस, इक्कीस, बत्तीस, उनचालीस, तीन सौ इकतीस का, इनके अंतर्गत जो है न्यायिक सक्रियता प्रत्यक्ष ना सही पर अप्रत्यक्ष रूप से आपको दिखाई देती है। आप इसको एक बार एम लक्ष्मीकांत या बेयर एक्ट आपके पास हो तो इन सारे आर्टिकल्स को देख लीजिएगा। इसके पांच प्रमुख तत्व हैं। पहला पीआईएल जैसा मैंने आपको बताया, दूसरा अनुच्छेद इक्कीस, दूसरा कि कार्यपालिका के स्वविवेक पर निर्णय, कि मान लीजिए कार्यपालिका ऐसा कोई निर्णय ले लेती है जो गलत है तो उसको बदलाव करने के लिए सुप्रीम कोर्ट आगे आ सकता है या हाई कोर्ट आगे आ सकता है। पूर्ण न्याय की अवधारणा, पूर्ण न्याय की अवधारणा जैसे कि भोपाल गैस कांड जब हुआ तो उसके जो विक्टिम्स थे उनको राहत देने के लिए सुप्रीम कोर्ट आगे आया था। और संविधान का आधारभूत ढांचा जो है वो। अब इसमें न्यायिक सक्रियता के कुछ एग्जाम्पल्स आपको देने हैं, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने बीसीसीआई की सुधार के लिए एक समिति बनाई। विशाखा दिशा निर्देश के बारे में आपने सुना होगा कि कार्यस्थल पर महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित है वो। दूसरा ये कि स्टेंट जो है हृदय में, हृदय की बीमारी से संबंधित जो एक उपकरण आता है जो यूज़ किया जाता है, उसकी कीमतें बहुत ज़्यादा थी, उनकी, उसकी कीमत को लगभग उस 75% सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद उसमें कमी आई है। दूसरा, तेजाब पीड़ित जो, पीड़िता जो होती हैं उनको इंस्टेंटली कोई भी हॉस्पिटल में ला उपचार कराया जाएगा, उनको नकद धनराशि दी जाएगी। तो ये सारी व्यवस्था और ये सारे के सारे जो एग्जाम्पल्स मैंने इसके अंदर लिखे हुए हैं, ये सारे न्यायिक सक्रियता के उदाहरण हैं। बट देखिए इस, इसका नेगेटिव हिस्सा भी है, जैसे कि जुडिशियल ओवररीच भी हो जाता है कभी-कभी। अब सुप्रीम कोर्ट ये निर्णय दे रहा है कि सिनेमा हॉल में राष्ट्रगीत बजाया जाए, या कोई मूवी आ रही है जैसे जॉली एलएलबी के सीन कटवा दिए, तो सेंसरशिप सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है, सेंसरशिप जो है सेंसर बोर्ड का काम है। बट सुप्रीम कोर्ट ये काम भी कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट ये भी डिसाइड कर रहा है कि दही हांडी जब लगेगी तो उसकी ऊंचाई कितनी होगी, बांग्लादेशी शरणार्थियों को शरण देंगे या नहीं देंगे। तो ये सारे जो है ये कार्यपालिका संबंधित निर्णय है, ये लॉ एंड ऑर्डर से संबंधित मुद्दे हैं, इस पर सुप्रीम कोर्ट निर्णय नहीं ले सकता। और न ही दही हांडी लगाना एक व्यापक सामाजिक हित से संबंधित मुद्दा है, या जॉली एलएलबी की सेंसरशिप करना कोई व्यक्ति विशाल वृहद सामाजिक हितों से संबंधित मुद्दा है। तो ये एक ओवररीच दिखाता है न्यायिक जो न्यायपालिका है उसकी। बट फिर भी हम लोग इसको एंडिंग जो है इसकी पॉजिटिविटी के साथ करनी है कि डेफिनेटली न्यायिक सक्रियता जो है उसने आ, लोगों के कल्याण के लिए या समाज में एक बेहतर जीवन प्रदान करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अगला क्वेश्चन इसका है कि न्यायिक पुनरावलोकन क्या है। तो न्यायिक पुनरावलोकन एक व्यापक संकल्पना है जिसमें न्यायपालिका संविधान की व्याख्या और पुनर्व्याख्या करके संविधान का पालन सुनिश्चित करती है। आवश्यकता पड़ने पर या संघ या राज्य की विधि को संविधान के अतिक्रमण के आधार पर असंवैधानिक भी घोषित कर सकती है। ये न्यायिक पुनरावलोकन जो है उसकी व्याख्या है। भारत के संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन स्पष्ट रूप से कहीं भी नहीं लिखा गया है। 32 जो है उसमें मेंशन किया गया है इसको। साथ ही साथ में जो है वो भारत में न्यायिक पुनरावलोकन विधि की स्थापित प्रक्रिया पर है। इसका अर्थ यह है, दो प्रकार होते हैं। पहला होता है विधि की संबद्ध प्रक्रिया और दूसरा होता है विधि की स्थापित प्रक्रिया। स्थापित प्रक्रिया मतलब कि वर्ड टू वर्ड जो लिखा है हम लोग उसी को फॉलो करेंगे। तो भारत में विधि की स्थापित प्रक्रिया के आधार पर जो है वो न्यायिक पुनरावलोकन को सुनिश्चित किया गया है। यही कारण है कि जब 1980 के दशक तक लगभग जो है न्यायिक पुनरावलोकन बहुत ज़्यादा पॉपुलर स्थिति में नहीं था, परंतु केशवानंद भारती जो है उसके वाद के बाद जब मूल ढांचे की अवधारणा उभर करके आई, उसके बाद से न्यायिक पुनरावलोकन जो है वो बहुत सशक्त रूप से उभर करके आया और स्वयं न्यायिक पुनरावलोकन को भारतीय संविधान जो है उसके मूल ढांचे का अंग बताया गया है। तो इसमें मैंने आपको सारा डिटेल दिया है, ये आपको देखना है। मैंने इसमें कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि राजस्थान में जाट आरक्षण को और उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश में धार्मिक आधार पर जो आरक्षण दिया था उसको इन्होंने खारिज किया है। इंदिरा साहनी वाद के अंदर इन्होंने मंडल आयोग में जो 50 परसेंट आरक्षण की सीमा इंदिरा साहनी बाद में मंडल आयोग के बाद में जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने निर्णय लिया था, उसमें इन्होंने आरक्षण की सीमा को 50 परसेंट किया और क्रीमी लेयर का प्रावधान दिया है। साथ ही साथ में जनप्रतिनिधि अधिनियम की धारा आठ तीन को असंवैधानिक घोषित किया गया, जिसके अंदर ये प्रावधान था कि अगर कोई किसी को दो साल की राजनीतिक वर्ग को अपराधी, अपराधों के लिए सज़ा होती है और अगर वो छः महीने के अंदर अंदर अपील करते तो उसकी सदस्यता जो है वो खारिज नहीं होगी। तो इस धारा को ही सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म कर दिया। अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड के जो राष्ट्रपति शासन थे वर्ष 2017 में लगाए गए थे, उनको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। आईटी एक्ट की धारा छियासठ ए को ख़त्म कर दिया। नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को असंवैधानिक बताया। तो ये सारे न्यायिक पुनरावलोकन के एग्जाम्पल्स हैं। बट देखिए, ये इसका हमको कुछ नकारात्मक भी लिखना है, क्योंकि इन सब के कारण जो है आ, कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट जो है वो कार्यपालिका के कामों को अपने हाथ में ले रहा है। साथ ही साथ में वो मूल ढांचे की अवधारणा के नाम पे एक निरंकुशता का व्यवहार भी कर रहा है, क्योंकि नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन जो था वो कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में एक फाइन बैलेंस बनाता था। उसे किस आधार पर असंवैधानिक घोषित किया गया, इसकी व्याख्या आज तक सुप्रीम कोर्ट ने नहीं की है। और इसके अलावा कई ऐसे निर्णय हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट जो है वो सरकार के निर्णय जो है उनको सीधे सीधे काटता है, अर्थात ये कि वो कार्यपालिका संबंधित निर्णय अपने हाथ में लेके कार्यपालिका संबंधित काम करने लग जाता है। तो इस तरीके से न्यायिक पुनरावलोकन का आपको थोड़ा बहुत नेगेटिव देना है, बट इसका फाइनली इसका क्या महत्व है, ये सारा कि मतलब सामाजिक हित में है, समग्र न्याय की बात करता है, मूल अधिकारों का संरक्षण करता है आदि। देखिए अगला हमारा जो टॉपिक है वो क्षेत्रीयतावाद से संबंधित है। क्षेत्रीयतावाद का अर्थ होता है कि आर्थिक, सांस्कृतिक या राजनीतिक आकांक्षाओं के आधार पर एक क्षेत्र दूसरे क्षेत्र या केंद्र से अपने आप को पृथक या प्रतिस्पर्धी इकाई मानने लगे। भारत जो है एक बहु सांस्कृतिक राष्ट्र है, इसमें अलग-अलग पहचान वाले, अलग-अलग नृजातीयता वाले, भाषा वाले लोग रहते हैं और इतनी विविधताओं के साथ में भारत को एक राष्ट्र बना करके रखना जो है वो बहुत मुश्किल का काम है। जो गैरिसन है उन्होंने एक बुक लिखी थी भारतीय स्वतंत्रता के जस्ट बाद, उसका नाम था इंडिया द मोस्ट डेंजरस. इसमें उन्होंने ये कहा था कि भारत में किसी भी देश को या किसी राज्य को राष्ट्र बने रहने के लिए ये आवश्यक है कि उसमें समानता हो, एक जैसा उसके अंदर राष्ट्रीयता की भावना हो। परंतु भारत में इतनी ज़्यादा बहुलता है कि ये बहुत लंबे समय तक एक राष्ट्र के रूप में नहीं जी पाएगा और ये बहुत जल्दी बिखर के टुकड़े हो जाएंगे। परंतु भारत ने इन सारे ओड्स को साइड किया है और भारत वास्तविक अर्थों में जो है एक राष्ट्र के स्वरूप के रूप में उभर करके आया है। परंतु भारत के अंदर क्षेत्रीयतावादी तत्व बहुत ज़्यादा प्रभावी हैं और इसके बहुत ज़्यादा इसके बहुत सारे कारण हैं। इन इसमें से जैसे कुछ हैं कि ब्रिटिश शासन ने फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई, जैसे उत्तर पूर्व के राज्यों को उन्होंने कभी भारत के साथ में मेल नहीं होने दिया। दूसरा कि भारत में असंतुलित आर्थिक विकास हुआ है।
कि कुछ राज्य जो हैं वो बहुत ज़्यादा विकसित हो गए हैं और कुछ लोग पिछड़े हुए हैं तो विकसित राज्य जो हैं वो पिछड़े हुए राज्यों को अपने ऊपर बोझ समझने लगते हैं या पिछड़े हुए राज्य जो है वो बाकी भारत के साथ में खुद को कनेक्टेड फील नहीं करते हैं। भारत का भूगोल बहुत विस्तृत है। उत्तर में कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक पूरे भारत को जोड़ करके रखना अपने आप में चुनौती है। और नॉर्थ ईस्ट का जैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है या जैसा उसका स्ट्रक्चर है फ़िज़िकल, उसको कनेक्टिविटी वहाँ बनाना बहुत मुश्किल का काम है। दूसरा कि भाषा, नृजातीयता, भारत में बोलते हैं कि हर एक कोस पे पानी और वो जो भाषा बदलने वाला एग्ज़ाम्पल है तो इतनी विविधताओं के साथ में भारत में एकता बनाए रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है। पर देखिए, इसी आधार पर क्षेत्रीयता के कौन कौन से स्वरूप हमारे देश में मिलते हैं तो राजनीतिक क्षेत्रीयता, जिसके अंतर्गत कुछ क्षेत्र जो हैं वो स्वायत्तता की मांग कर रहे हैं, जैसे गोरखालैंड है, विदर्भ है, मराठवाड़ा है, ये चाहते हैं कि उनका अलग राज्य बना दिया जाए। और कुछ राज्य भारत से ही अलग होना चाहते हैं, स्वतंत्र राष्ट्र बनना चाहते हैं, जैसे कि नागालैंड है, कश्मीर है। आर्थिक आर्थिक क्षेत्रीयतावाद है, जैसे कि कावेरी विवाद है या नदी जल विवाद जो है वो अलग अलग राज्यों के बीच में जो है विवाद के मुद्दे हैं। भूमिपुत्र का सिद्धांत है। भूमिपुत्र का सिद्धांत जो है वो ये कहता है कि जो रोज़गार के या आर्थिक अवसर के साधन हैं, उसमें स्थानीय लोग जो हैं, उसी भूमि के जो पुत्र हैं, उन्हीं का महत्व होना चाहिए। और इसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव उपयोग जो है यूपी, बिहार के लोगों के लिए जो है महाराष्ट्र में, या अभी इसका लेटेस्ट एग्जांपल हमको गुजरात में दिखा कि बिहार के बहुत सारे जो नागरिक थे उनको वहाँ से उनके साथ दुर्व्यवहार किया गया तो उनको वापस बाहर आना पड़ा। और ये यही नहीं है, अब देखिए इस तरीके का एग्जाम्पल जो है आपको असम में भी दिखेगा। असम में बिहारी और बंगाली बोलने वाले लोगों के प्रति बहुत नेगेटिविटी है लोगों के अंदर कि उनको वहाँ नहीं रहने देना है। और इसका मुख्य कारण जो है वो वही आर्थिक का जो अवसर है वो है। दूसरा भाषाई आधार पर कि जैसे मराठी और कोंकणी के बीच में, गोवा और महाराष्ट्र के लोगों के बीच में अनबन चलती रहती है। असम में बंगाली और असमी लोगों के बीच में चलता रहता है। या भाषाई आधार पर कोई राज्य की मांग कर रहे हैं, जैसे मिथिला राज्य की मांग पिछले थोड़े समय पहले हुई थी, जिसमें वो लोग मैथिली भाषा बोलने वाले लोगों के लिए अलग राज्य की मांग कर रहे थे। इसके अलावा कुछ और हैं कि जैसे पृथकतावादी हैं, जैसे कि कश्मीर है, पंजाब में खालिस्तान की मांग हो रही है, असम में बोडोलैंड की मांग हो रही है, बंगाल में गोरखालैंड की मांग हो रही है। तो ये सारे जो हैं ये पृथकतावादी क्षेत्रीयतावाद के एग्जाम्पल्स हैं। इसके अलावा दबाव समूह के रूप में कि ये आ, काम करता है कि जैसे क्षेत्रीय विकास में सहयोगी के लिए पंजाब, तमिलनाडु, बंगाल, उड़ीसा, तो क्षेत्रीय दल आधार पर इनका विकास हुआ है, पृथक राज्य की मांग कर रहे हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल्स मैंने आपको दे दिए हैं, ये सारा देखना है। तो इनसे निपटने के लिए क्या कोशिश की गई, इसको हम पहले ये देख लेते हैं कि किस तरीके से क्षेत्रीयतावाद पॉजिटिव रोल प्ले करता है और कैसे नेगेटिव रोल प्ले करता है। तो पॉजिटिव रोल कैसे प्ले करता है कि राज्य जो है वो बहुलवादी स्वरूप को बताता है। समावेशी नीति होती है, जैसे कि जब क्षेत्रीय दलों का उदय होता है तो स्थानीय मांगें उभर करके आती हैं, राज्य अधिक शक्तिशाली होते हैं और वो क्षेत्रीय आवश्यकताओं को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। जनसमूह बहुत संतुष्ट होता है कि कोई बाहर का पैराशूट कैंडिडेट नहीं है, हमारी ज़मीन से उठे हुए लोग ही हमारे ऊपर रूल कर रहे हैं, हमारे साथ आ रहे हैं। और क्षेत्रीय मांगों का उदय होता है कि किसी क्षेत्र के अंदर किस प्रकार के विकास की ज़रूरत है, किस प्रकार के आरक्षण की उन लोगों को ज़रूरत है, तो ये सारा पॉजिटिवली रोल प्ले करता है। और इसका नेगेटिव रोल क्या है कि राजनीतिक अस्थिरता पैदा होती है, कई बार गठबंधन सरकारों का उदय हुआ, इसीलिए हुआ क्योंकि क्षेत्रीय दल और क्षेत्रीय राजनीति बहुत हावी होने लग गई। अलगाववाद की राजनीति बहुत ज़्यादा प्रभावी होती है। संकीर्ण क्षेत्रीय हित कई बार राष्ट्रीय हित जो है उसको साइडलाइन कर देते हैं, जैसे आपको अभी बंगाल का एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है। और और बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं कि कई बार स्टेट के महत्व जो मुद्दे हैं उनको राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों से ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल जाता है। राजनीतिक विखंडन होता है देश का कि हर, हर राज्य के अंदर एक दो एक दो एरिया ऐसा है कि जो नए राज्य की मांग कर रहा है। आपसी संघर्ष और वैमनस्य पैदा होता है कि जैसे आप देख लीजिए कि बिहार के लोगों के विरोध में या यूपी के लोगों के विरोध में महाराष्ट्र में जो है या असम में बंगाल के लोगों के लिए है और गोवा में मराठी लोगों के अगेंस्ट में है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं। अब अब इस क्षेत्रीयतावाद से निपटने के लिए प्रयास किया, क्या किया गया है कि राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन करने किया गया। संविधान में अनुसूची आठ डाली गई ताकि सब भाषाओं को महत्व दिया जाए। राजभाषा अधिनियम लेकर के आए। हम लोगों ने आर्थिक नियोजन शुरू किया जिससे कि पिछड़े क्षेत्रों का विकास हो। क्षेत्रीय परिषदें, अंतर्राज्यीय परिषदें, राष्ट्रीय एकता परिषद बनाई गई। अनु अनुच्छेद उनतीस के उन्नीस के अंतर्गत जो है स्वतंत्र परिवहन, स्वतंत्र निवास, इस, इसकी स्वतंत्रता हम लोगों को चल दी गई। एकल नागरिकता दी गई। नदी विवाद समाधान जो है आ, वो टू सिक्सटी टू के अंतर्गत जो है प्राधिकरण वगैरह बनाए गए इस चीज़ों से निपटने के लिए। तो ये सारे प्रावधान जो हैं ये क्षेत्रीयतावाद से निपटने के लिए किए गए थे। आज हम लोगों ने टोटल छः क्वेश्चंस जो हैं इसके अंदर डील किए हैं। बाकी के क्वेश्चंस हम लोग बहुत जल्दी जो है आपके लिए अपलोड कर देंगे। Thank you.